गाइस आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के X50 device के अंदर आप ask phone call setting का यूज़ कैसे कर सकते हो। That means अगर आपने एक नंबर से कॉल कर रहे हो तो साथ में दोनों सिम कार्ड का आपको यूज़ दिखाता है कि एक से करना है, दो से करना है। तो काफ़ी लोगों को बोरिंग लगता है। अगर आपने बाई मिस्टेकली एक को बंद कर दिया है, एक ही से कॉल हो रहा है, दूसरे से नहीं हो रहा है, तो आप उसे चालू भी कर सकते हैं। और ये जो सेटिंग्स मैं बता रहा हूँ ये गूगल डॉलर के अंदर अप्लाई होती है। वीवो डॉलर में वैसे भी अलग अलग सिम कार्ड के ऑप्शंस होते हैं, किसी से भी आप कॉल कर सकते हो, नो डाउट उसे पता होगा आपको। तो गूगल डॉलर कुछ लोग यूज़ करते हैं, कुछ लोग नहीं करते। जो लोग गूगल डॉलर यूज़ करते हैं वो ये सेटिंग कर सकते हैं। इसे करने के लिए आपको फ़ोन सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पर मोबाइल इंटरनेट सेटिंग पर आना है, जिसमें आप देख सकते हो नेटवर्क एंड इंटरनेट। एक बार आप इसको क्लिक करेंगे। यहाँ पर SIM card and mobile network पर आना है, जिसमें आपको मिल जाता है कॉल्स वाला सेक्शन। एक बार इसको प्रेस करेंगे। अब देखो यहाँ पर कॉल्स हमारे फ़ोन में आ रहा है, तो ऐसा नहीं कि आपके भी फ़ोन में कॉल्स ही आएगा तो आप कॉल्स ही ढूंढते रहो, फ़ोन कॉल्स भी आ सकता है, तो ऐसे कंफ्यूज मत होना। अब यहाँ पर देखो अगर आपने किसी एक सिम कार्ड को सेलेक्ट करा होगा तो यहाँ पर इस तरह से सिम वन दिखाई देगा, तो आप जितनी बार कॉल करेंगे सिम वन से कॉल होगा, दूसरे दूसरे सिम कार्ड से कॉल नहीं होगा। तो ऐसे केस में अगर आपने दोनों को चालू करना है तो आस्क एवरी टाइम वाला ऑप्शन को चूज़ करेंगे, तब जितनी बार आप कॉल करेंगे वो पूछता रहेगा कि आपको एक से करनी है, दो से करनी है। लेकिन बहुत लोग कन्फ्यूजिंग में ये होते हैं कि हमने तो एक को ऑन करके रखना है क्योंकि एक में सिम कार्ड में जो है रिचार्ज नहीं या फिर किसी भी कोई भी वजह हो सकती है, तो आप उसमें ऑप्शंस आपको सेलेक्ट करना है। जिस भी सिम कार्ड में आपका रिचार्ज है आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर दीजिए, तो उसी से ये कॉल करता रहेगा, बार बार आपसे पूछेगा नहीं कि आपको एक से करना है या दो से करना है। ये काफ़ी बढ़िया फीचर है, वो गूगल डॉलर वालों के लिए है। वीवो डॉलर में तो वैसे भी अलग अलग होता है, अगर आपने रिप्लेस करना तो कर भी सकते हो, अगर यूज़ करना है गूगल डॉलर तो नो डॉलर भी ऐसे इस्तेमाल कर सकते हो। अब समझे होंगे कि आपको ask phone call setting करना कैसे है। फिर भी कोई कंफ्यूजिंग होती है अगर इसकी रिकॉर्डिंग तो नीचे कमेंट सेक्शन है, आप हमें कमेंट कर सकते हो या फिर Instagram पर आ सकते हो, हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।